नमस्कार एक बाद फिर से स्वागत है आपका जेजैन नीज्स के एक और खास ख़बर में हदवानी नगर निगम की बोट बैठक में आज जम कर हंगावा हुआ साथ ही मेर और नगरायुक्त पर भेदभाव के आरोप लगाए हैं इस कारेकाल की अंतिम बोट बैठक में आज बज़ट भी पेश किया गया इसी दोरान अपने वार्डो की उपेक्षा से नराज अधिकता पार्शदों ने हंगामा करते हुए कहा कि फाइदे की बज़ाए नगर निगम को तीन करोड के घाटे का बज़ट दिखाया जा रहा है वाई बोट बैठक समाप्त होने के बाद मेर जुगीन पाल सिंग रतेला ने कहा कि हल्दवानी के विकास के लिए बैठक में महत्पून प्रस्ताप पास किये गए है साथ ही उन्होंने नेता प्रतिपक्ष रवी जोशी पर मानहानी का दावा करने की बात कही है जहां मेर ने कहा कि रवी जोशी बेवजा आरोप लगा कर उनकी छवी को खराब करने की कोशिश कर रहे है प्रतिन्ती की पैचान है वो चर्चा करें, स्वस्त चर्चा करें, पुर्जोर तरीके से अपनी बात को रखें, खाली घोटालों का अरोप लगा देना इससे कोई सहमत नहीं होगा. तो यह बड़ा विसे नहीं है लेकिन मुझे लगता है कि अब थोड़ा सा सीमा को पार कर चुके हैं उस सीमा को पार करने के कारण थोड़ा सा मैं चाहता हूँ कि उनको विदिक का रूप से भी अब मैं थोड़ा सा कॉनर करूंगा किस तरह सदन की मर्यादा होती है गत्ति की मान होती है उस मानहानी को लेकर मैं उन पर जल्द ही उनको नोटिसस सफ की जाएगा करवाई की तौर पर क्या जिस तरीके से हमें संसद में देखने को मिला वही उन्दवानी की संसद में देखने को मिल सकता है देखेों दिसे क्या है प्रस्ताओं आते हैं सेहर के प्रस। इसन स्वपर अब तो शोटे मूं राक्सस के जान लोड़ायारा ऊफ्टे कर लब लैक्राइग makers और पर सब्सक्राइब करवाए या। होती है आज हमें सीखने को मिला हदवानी नगन निगम से कि राक्सास कौन है और तोतों कौन है क्या चीज़ आप रख रहे हैं अपने वाड़ों की समस्या रखी है जो कालडूंगी रोड में जल भराव रहता है सबसे बड़ा जल बराव उसके बारे में हमने इन से कहा है और जो इनका एक नाराज जाता है कूड़े की गाड़ी में सोचता के लिए कि रोड में कूड़ा होगा आग लगाएना कानूनी अपराद है जो टंचिंग राउंड में इनका कूड़ा बढ़ा रहता है जो आग लगरी है रात दिन वो क्या अपराद नहीं है इनके अपराद और इनके नियम यही तैय करते हैं। अबी के लिए सिर्फ इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें। जे जैन नियूस के साथ नमस्कार।